मिलिटरी में एक सोलजर के भोजन करने के नियम होती हैं। वे डाइनिंग टेबल पर वेटर से मुह से मांग कर खाना नहीं ले सकती हैं। उन्हें अपने स्पून और फोक से आकार बना कर वेटर को समझाना होता है कि कब उन्हें खाना चाहिए और कब डाइनिंग टेबल से को हटाना है जै हिंद दोस्तों आपके अपने सेल्योट इंडियन आर्मी चैनल में आप सभी का स्वागत है आज का हमारा ये वीडियो इंडियन एर फोर्स एकडमी में खाने के कितने सक्त नियम है और इन नियमों को सीखने के लिए डिफेंस सर्विस से जुड़ने जा रहे युवाओं को कितनी मेहनत करना होती है इस पर आधारित है दोस्तों एक सोल्जर के मिलिटरी में रहन सेहन और जीवन के साथ साथ खाना खाने के नियम भी इतना सक्त होते हैं कि उसे आम जीवन के नियमों को भूलकर military के नियमों को अपनाना पड़ता है क्योंकि जीवन भर उसे यही काम आने वाला है Indian Air Force Academy में ट्रेनिंग के दोरान Defense Service से जोडने जा रहे युवाओं को खाना खाने के भी ट्रेनिंग दी जाती है और ये नियम इतने आसान भी नहीं होते कि कोई एक या दो दिन में इन्हें सीख पाए रोजाना अलर्ट रहकर और नियमों को बारिकी से समझ कर ही पेट भर खाना खाया जा सकता है दरसल जब भी कैटेट्स भूजन करने के लिए डाइनिंग टेबल पर जाती हैं तो सब से पहले उन्हें खड़े रहकर टेबल पर बैठा जा सकता है इंडियन एरफूर्स एकड़मी में यवा सोलजर्स को डाइनिंग टेबल मैनर्स सिखाए जाती है इनमें सब से पहले यदि कैटेट्स को खाना चाहिए तो उन्हें अपनी प्लेट के अंदर फोक और स्पून को एक के उपर एक रखकर क्रॉस का चिन्ध बनाना होता है जिससे वेटर समझ जाता है कि उन्हें अपनी प्लेट में और खाना चाहिए प्लेट के अंदर चावल, सबजी, ग्रेवी और सैलेड रखने का भी एक निश्चित स्थान होता है जिसे कैडेट्स को वही पर रखकर खाना होता है खाना हो जाने के बाद यदि उन्हें अपनी प्लेट हटानी है तो स्पून और फोक को एक के पीछे एक सीधी लाइन में रखकर एक आकरिती निर्मित करनी होती है जिससे वेटर समझ जाता है कि अब उसे टेबल क्लीन करना है जब तक पास में बैठे सीनियर का खाना कंप्लीट नहीं हो जाता तब तक कैडेट्स टेबल से नहीं हट सकते और उठने के बाद कैडेट्स को टेबल के राइट साइड से निकलना होता है जो कि इस नियम का एक हिस्सा है ऐसे कई जटिल नियम भूजन की समय Defense Service से जुडने जा रहे एक युवा Soldier को सीखना होता है दोस्तों, आज तक हमने खाना-खाने के लिए सिर्फ परिवार में नियमों को जाना है लेकिन आर्मी में किस तरीके से नियम होते हैं आज हमने इस वीडियो के माध्यम से देखा है आपको ये वीडियो कैसा लगा? कॉमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताएं इसी तरीके के दिल्चस्प वीडियो देखने के लिए प्लीज चैनल लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें जल्द मुलाकात होगी आर्मी से जुड़े इसी तरह के दिल्चस्प वीडियो के साथ जै हिंद!